<clears throat> जब समय बदलता है तो सब चीज़ें आपके अनुकूल होने लगती हैं। राहुल गांधी जब यहाँ से गए तो वो भारत जोड़ो यात्रा करके गए, कर्नाटक जीत के गए, तो अमेरिका में उन्हें बहुत ही शानदार रिस्पांस मिला। और अमेरिका से जो शानदार रिस्पांस मिला उसको लेकर जब वापस भारत आएंगे तो उन्हें यहाँ पे भारत में उससे भी ज़्यादा मिलेगा। तो ये सब चीज़ें एक के बाद एक जो है मल्टीप्लाई होती चली जाती हैं जब परिस्थितियाँ आपके अनुकूल होने लगती हैं। नौ साल मोदी जी को हो गए और इस नौ साल के बाद एक बड़ा सर्वे आया है जो अभी गोदी मीडिया उसको ज़्यादा चला नहीं रहा है, मगर कहीं-कहीं कुछ जगह हमने उसको देखा। उस सर्वे में ये बताया गया है कि लोग सबसे ज़्यादा बेरोज़गारी और महंगाई से परेशान हैं।
जी।
लोग जो हैं भ्रष्टाचार के सवाल उठाने लगे हैं। लोग जो हैं अब ये बात करने लगे हैं कि हिंदू मुसलमान की राजनीति बहुत हो गई, हमें शांति चाहिए। तो ये जो सारे सवाल हैं ये इसीलिए सामने आए कि राहुल की यात्रा सफल हुई, कांग्रेस ने कर्नाटक जीता और कांग्रेस जो है अब विपक्षी एकता के लिए गंभीर प्रयास में साथ दे रही है।
जी।
तो ये सारी जो चीज़ें हैं इसका असर जनता पे भी होता है। तो अब आज जब देखेंगे कि राहुल गांधी जब अमेरिका से वापस इंडिया आएंगे तो चीज़ें बहुत तेज़ गति से मूव करने लगेंगी। आज की स्थिति ये है कि कांग्रेस तीन राज्यों में जो चुनाव होने वाले हैं, चार महीने बाद ही वो हो जाएंगे, मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़, तीनों जगह बहुत अच्छी पोजीशन में है। राजस्थान में कांग्रेस के अपने अंदरूनी विवाद हैं, लेकिन उतने ही अंदरूनी विवाद भाजपा के भी हैं। इसलिए दोनों कमज़ोर पार्टियां वहां जब लड़ेंगी तो उसमें क्या होगा कहना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। मगर ये नहीं है कि कांग्रेस में गहलोत और पायलट लड़ रहे हैं तो बीजेपी में सब अच्छा है। अभी आपने देखा कि अजमेर में जब प्रधानमंत्री मोदी गए तो वहाँ वसुंधरा राजे को, जो बीजेपी की सबसे बड़ी नेता हैं राजस्थान की, उन्हें कोई बहुत अच्छा जो है रिस्पांस वहाँ नहीं दिया गया।
जी।
और बिना वसुंधरा राजे के अगर मोदी जी फैसला करते हैं कि उन्हें सामने लाए बिना वो चुनाव लड़ते हैं तो कांग्रेस के बहुत फ़ायदे में जाने वाला सौदा होगा। मध्य प्रदेश कांग्रेस के लिए बहुत अच्छा है। जहाँ तक छत्तीसगढ़ का सवाल है वो भी ठीक है, क्योंकि वहाँ जो कांग्रेस को सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि वहाँ विपक्ष नहीं है। इसका फ़ायदा बघेल साहब उठा रहे हैं कि रमन सिंह जी जो थे जिन्होंने पंद्रह साल सरकार चलाई, वो अब काफ़ी कमज़ोर स्थिति में आ गए हैं और कोई दूसरा नेतृत्व विकसित नहीं हुआ है। तो वो बीजेपी की तरफ से पॉलिटिकल वैक्यूम का फ़ायदा वहाँ पे जो है, वहाँ पे वो कांग्रेस को मिल सकता है। तो इन तीन राज्यों के चुनाव में कांग्रेस अच्छा करेगी। और चौथा राज्य वो भी इम्पॉर्टेंट है, वहाँ भी कांग्रेस मुख्य प्लेयर है, वहाँ बीजेपी नहीं है। वो वहाँ पे, हाँ, तेलंगाना में वहाँ पे वो टीआरएस से चुनाव लड़ने वाली है।
तेलंगाना।
तो वहाँ पे भी कांग्रेस कोई बहुत बुरा प्रदर्शन नहीं करेगी, बहुत ही मुकाबले की लड़ाई है वहाँ पे। इसीलिए आप देख रहे हैं कि कितना विज्ञापन वहाँ पे केसीआर दे रहे हैं और उन्होंने एक राष्ट्रीय पार्टी भी बना ली है।
जी।
तो ऐसी स्थिति में कांग्रेस के लिए और राहुल के लिए बहुत ही अनुकूल स्थितियाँ पैदा हो रही हैं। और इसीलिए हम जो कह रहे थे कि ये पहलवानों के मामले ने जो अचानक मोड़ लिया, देखिए एक महीना हो गया था उन्हें बैठे हुए और स्थिति ये हो गई थी कि उन्हें दिल्ली से भगा दिया गया था और मजबूरी में उन्हें बहुत ही दुखी मन से अपने मेडल गंगा में प्रवाहित करने की बात कहना पड़ी थी। और वो तो अच्छा है कि जो टिकैत वहाँ गए और उन्हें वापस लेके आए और वो राष्ट्रपति से मिलने जा रहे हैं। लेकिन उसके बाद एक अचानक जो चेंज आया है कि देखिए भारत के जो सबसे बड़े खिलाड़ी हैं, सबसे बड़े हीरो हैं आज की तारीख में, वो कपिल देव और सुनील गावस्कर हैं। हिंदुस्तान के पहले फास्ट बॉलर कपिल देव और हिंदुस्तान के पहले ऐसे बैट्समैन जिन्होंने बिना हेलमेट के दुनिया के सबसे तेज गेंदबाजों के सामने बैटिंग करी हो।
जी।
गावस्कर जो हैं कोई छोटे मोटे बल्लेबाज नहीं। आज सचिन का आप जो जिक्र कर रहे थे, नाम हो गया, मगर अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि सचिन तेंदुलकर जिन्हें भारत रत्न दिया गया, जिन्हें साथ में राज्यसभा भी दी गई, वो आज खामोश है। देश को बड़ी उम्मीदें थी कि सचिन तेंदुलकर सामने आएंगे और बोलेंगे कि ये गलत हो रहा है, मगर जिस तरह अमिताभ बच्चन चुप हैं, जिस तरह एक नकली आदमी जिसने कि पूरा 2012 से लेकर 14 तक आंदोलन करके झूठे आंदोलन से सरकार बदल दी थी, अन्ना हजारे, वो चुप हैं, उसने सचिन भी चुप हो गए। देखिए हमें लगता है कि देश की जनता को अमिताभ बच्चन से कोई उम्मीद नहीं है, बहुत बड़े सेलिब्रिटी हैं वो, अन्ना हजारे से भी कोई उम्मीद नहीं है, लेकिन सचिन से आज भी लोग उम्मीद करते हैं। सचिन को लोग प्यार करते थे हिंदुस्तान में, क्योंकि बहुत छोटी उम्र से सचिन ने खेलना शुरू किया था और जब सचिन ने खेलना शुरू किया तो लोगों ने उसको बच्चों की तरह प्यार दिया। और हमें अभी भी उम्मीद है कि सचिन कोई फैसला लेंगे और सचिन सच के साथ में आएंगे, लेकिन अगर सचिन सच के साथ नहीं आए तो ये बहुत ही ख़राब स्थिति होगी। देश का पहला भारत खेलों के अंदर, जबकि इसके सही हकदार जो थे वो मेजर ध्यानचंद थे या मिल्खा सिंह थे। ये दो बड़े नाम थे इंडिविजुअल खेलों में। मिल्खा सिंह जैसा नाम किसी ने नहीं किया, और टीम गेमों में ध्यानचंद का तो खैर कोई मुकाबला ही नहीं था। तो ये भारत रत्न उनको मिलना चाहिए था, लेकिन ये कांग्रेस की सरकार में ये फैसला हुआ और इसके लिए बाकायदा एक लॉबिंग की गई, वो सबको मालूम है, यहाँ बताने से कोई फ़ायदा नहीं है। कांग्रेस के नेताओं ने वो लॉबिंग करी और सचिन तेंदुलकर को वो डबल पुरस्कार दिलाए गए, एक राज्यसभा दी गई और साथ में भारत रत्न दिया गया। तो भाई जिसके बाद भारत रत्न खेलों में हो तो भारत के खेलों के हित में सामने नहीं आएगा वो। आज वर्ल्ड रेसलिंग जो एसोसिएशन है वो आपको धमकी दे रही है कि हम आपके कुश्ती को विश्व खेलों में शामिल नहीं करेंगे, और आप चुप बैठे हुए हैं। कैसे भारत रत्न? अगर आप खिलाड़ियों का समर्थन नहीं कर सकते, महिला पहलवानों का समर्थन नहीं कर सकते, नहीं करिए, आप देश को उसका भारत रत्न वापस कर दीजिए। सचिन तेंदुलकर अगर महिला पहलवानों का समर्थन नहीं कर सकते हैं तो वो भारत रत्न रखने का जो हिंदुस्तान में खेलों के लिए पहला दिया गया है भारत रत्न, उसको रखने के हकदार नहीं हैं।
सही कह रहे हैं।
उन्हें उस भारत रत्न को वापस कर देना चाहिए। और कपिल देव ने ये बात साबित कर दी कि वो हिंदुस्तान के दिलों पे राज करने वाला सबसे बड़ा खिलाड़ी वही है।
लेकिन देर आए, लेट आए, इतने दिनों इतने दिनों से कहाँ थे?
हाँ, लेट आए, ठीक है, ठीक है। देखिए सब जगह डर है,
ये लोग परेशान परेशान हो रहे हैं।
सब जगह डर है। डरो मत, राहुल ने इसीलिए कहा था। देखिए जो हम बात कर रहे थे कि जो हमारे लोकतंत्र के चार स्तंभ कहलाते हैं, उसमें एक विधायिका ही ऐसी है, और विधायिका में भी विपक्षी दल कांग्रेस, जिस और उसमें राहुल गांधी जिसने नौ साल लगातार संघर्ष किया।
जी।
मीडिया डरी, जुडिशरी चुप रही। कार्यपालिका के बारे में तो आप जानते हैं, कार्यपालिका सबसे पहले डर जाती है और सबसे पहले वो जो है सरकार के साथ चली जाती है। लेकिन जिसे विधायिका हम कहते हैं, जिसे हम संसदीय लोकतंत्र कहते हैं, उसमें राहुल गांधी ने ये बात साबित की कि वो कभी नहीं डरे। पूरे नौ साल लगातार वो संघर्ष करते रहे, बोलते रहे, और आज उसी का परिणाम है कि आज हमारे खिलाड़ियों को भी सामने आना पड़ा। देर से आया, आपकी बात बिल्कुल सही है, जनता का और आपका और बाकी लोगों का ये दुख और शिकायत बिल्कुल जायज़ है, मगर आए, हिम्मत की, बाकी लोगों ने तो वो भी नहीं की। इस मामले में तो हमारे जो भाला फेंक के चैंपियन हैं नीरज, उनकी सबसे ज़्यादा तारीफ करना पड़ेगी। सबसे पहले तो वो आए, उन्होंने बड़ी हिम्मत के साथ इस खिलाड़ियों का समर्थन किया। तो और भी बहुत सारे खिलाड़ी आए, इस टाइम नाम हमें याद नहीं आ रहे हैं, सात आठ खिलाड़ी और भी साथ सामने आए हैं।
बिल्कुल।
तो आज स्थितियां जो हम बात कर रहे थे सब मिला के समग्रता में खेल भी इसमें आ जाते हैं, इसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, तो चीज़ें बदल रही हैं और बहुत तेज़ी के साथ बदल रही हैं। 2024 बहुत दूर नहीं है। हमने पहले भी कहा भी था, लिखा भी था कि कर्नाटक वो सेमीफाइनल है कि जो इस सेमी को जीतेगा वो फाइनल जीतने का भी हकदार बन जाएगा। कर्नाटक जीत के कांग्रेस ने एक बहुत बड़ा काम किया है और वो इस लड़ाई में अब काफ़ी आगे निकल गई है और कांग्रेस आगे है और बीजेपी को उसे फॉलो करना पड़ रहा है।
जी बिल्कुल, बीजेपी फॉलो कर रही है, लेकिन यहाँ पर एक जो घटनाक्रम बहुत तेजी से बदलता हुआ भारत में आप देख रहे हैं, मणिपुर उधर जल रहा है।
जी।